शायद 10-12 कंपनी का मशीन मैंने देखा है, सब में कोई ना कोई तकलीफ रहती है और मुझे अच्छी है।
ठीक है। अच्छा, तो इनकी टेक्नोलॉजी सब, इनकी टेक्नोलॉजी
को जैसे हम समझो 8 घंटे चलाते हैं तो 15 से 17 हज़ार की इसकी कैपेसिटी है।
दोस्तों नमस्कार, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे fly ash bricks business के बारे में। और आज मैं आप पहुंचा हूं अहमदाबाद Gujarat के अंदर, जहां पर एक कस्टमर ने फुली ऑटोमेटिक प्लांट लगाया हुआ है। इससे पहले भी हमने hardik engineering की एक वीडियो शूट की थी, उसके अंदर हमने आपको ऑटोमेटिक प्लांट दिखाया था। ये है फुली ऑटोमेटिक प्लांट। फर्क क्या है दोनों में? जहां पर उस प्लांट में 15 लोगों की जरूरत पड़ती थी, यहां पर लेबर आधी हो जाएगी, 7 लोगों की जरूरत पड़ेगी और उसके साथ प्रोडक्शन बढ़ जाएगा। ये जो आप प्लांट देख पा रहे हैं, इसकी कैपेसिटी एक दिन के अगर 8 घंटे सेटअप चलाते हैं तो 17,000 ईंटें आप इससे निकाल सकते हैं। मल्टीपर्पज ये मशीन है, आप इनसे ईंटें बना सकते हैं, पेपर ब्लॉक भी बना सकते हैं, कंक्रीट ब्लॉक भी बना सकते हैं। वो सारी की सारी चीजें सिर्फ आपको डाई चेंज करके कर पाएंगे। अच्छा, लाल ईंटों की जगह इन ईंटों को क्यों ज्यादा यूज किया जा रहा है, वो हमारे साथ कंपनी के ओनर hardik engineering के वो भी जुड़ेंगे, उनसे भी जानकारी लेंगे और जो कंपनी के ओनर है उनसे इसकी प्रोडक्शन जानेंगे, एक ईंट को बनाने में कीमत क्या पड़ी और प्रॉफिट मार्जिन कितना दे रहे हैं। लगभग 5-6 महीने पहले ये प्लांट सेटअप स्टार्ट किया था और इसमें क्या आपको सारी चीज दिखाने की कोशिश करेंगे, कितने एरिया की जरूरत पड़ती है, कौन कौन से रॉ मटेरियल लगते हैं। पूरी जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान खतरनाक होता है। पूरी इंफॉर्मेशन देखेंगे तो आप समझ कर पाएंगे क्या मुझे इस बिजनेस के अंदर जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। और इनके पास आपको लो बजट से लेकर हाई बजट तक डिपेंड करता है आप किस तरह की मशीनें ले रहे हैं, फुली ऑटोमेटिक प्लांट लगवा रहे हैं, सेमी ऑटोमेटिक लगवा रहे हैं, उसके ऊपर आपकी कॉस्ट डिपेंड करेगी। हम पीछे की तरफ चलते हैं, सबसे पहले प्लांट के जहाँ पर रॉ मटेरियल रखा हुआ है, फिर उसके बाद वन बाय वन आपको दिखाएंगे कि कौन सी मशीन क्या काम कर रही है और कितना इनका प्रोडक्शन है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारे साथ अब कंपनी के ओनर hardik engineering से जुड़ चुके हैं, इनसे हम पूरी जानकारी लेंगे। तो सर नमस्कार, सबसे पहले तो आप हमारी ऑडियंस को ही बताइए, अगर कोई इसका बिजनेस स्टार्ट करता है fly ash bricks बनाने का बिजनेस, तो उसे किन किन रॉ मटेरियल की जरूरत पड़ेगी?
नमस्ते। सबसे पहले उसमें fly ash की ज़रूरत पड़ती है, जो पावर प्लांट से जनरेट होता है, जो कि वो वेस्ट मटेरियल है और उसको यूज़ करना है मैक्सिमम 40% तक।
ठीक है।
उसके बाद में आता है स्टोन डस्ट 6 mm साइज़, और तीसरा आता है stone dust 0 to 3 mm size, और सीमेंट और पानी। इतने रॉ मटेरियल की ज़रूरत पड़ती है bricks को बनाने के लिए।
ठीक, ओके। उसके बाद का प्रोसेस जो ये हम प्लांट देख पा रहे हैं, ये है शायद फुली ऑटोमेटिक प्लांट सर।
जी हाँ, फुल्ली ऑटोमेटिक है।
ठीक है, तो इसका सबसे पहला प्रोसेस क्या है सर?
सबसे पहले ये रॉ मटेरियल मैंने जो दिखाया आपको, उसको जो हॉपर आप देख रहे हैं उसमें पहले फिल करना है। जैसे लोडर या ट्रैक्टर लोडर से आप उसमें फिल कर सकते हैं डायरेक्टली।
ठीक है।
उसमें पहले क्या होता था ऑटोमेटिक में कि मिक्सर में रॉ मटेरियल को बाउल से भर के डालना पड़ता था, कम से कम 7 लेबर की उसमें ज़रूरत पड़ती थी। अभी हमने ये किया है कि उसमें 7 लेबर ख़त्म, खाली एक ही आदमी जो ट्रैक्टर लोडर चलाता है वो एक आदमी पूरा रॉ मटेरियल कम से कम भर देगा।
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
एक हॉपर में 6 टन का माल आता है। तो 3 हो गए 18 टन हो गया।
ठीक है, ओके,
दिन में 3 से 4 बार ही भरना है और वो आदमी फ्री।
अच्छा,
उसका मेन फायदा ये है कि 7 आदमी हमारे ख़त्म हो गए, 7 आदमी का हमारा जो पैसा वो बच गया।
ठीक है, ठीक है,
प्लस ये जो बैचिंग प्लांट है हमारा, वो ऑटोमेटिकली वेट करता है विद इन 1 और 2 kg के डिफरेंस में। जैसे ही आपने कंट्रोल पैनल में लिख दिया कि भाई 200 किलो हमको रेसिपी के हिसाब से लेना है, तो पैनल में जस्ट लिखना है 200 किलो, अपने आप वो वेट करके 200 किलो ले लेगा विद इन 2 kg difference में।
ठीक है,
ठीक है, इसमें लेबर एक बॉल भूल गया, कम डाला, वो कुछ होगा नहीं, परफेक्टली रॉ मटेरियल अंदर आएगा, मेन फायदा होगा।
सही कहा, सही कहा। अभी सामने से हमें यहाँ 3 होपर दिखाई दे रहे हैं। हम अंदर की तरफ चलते हैं और सीमेंट का भी होपर आपको दिखाने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर हमारे साथ जो ये प्लांट लगा रखा है वो ओनर खड़े हैं। तो सर आप एक तो अपना परिचय दीजिए और इस प्लांट की कैपेसिटी क्या है, एक दिन में कितनी प्रोडक्शन है इसकी?
मैं MK enterprise से महेंद्र सिंह बोल रहा हूँ। मेरे पार्टनर है भगीरथ सिंह। दोनों ने मिलके समथिंग 5 से 6 महीने से प्लांट लगा हुआ है। और इसको जैसे हम समझो 8 घंटे चलाते हैं तो 15 से 17 हज़ार की इसकी कैपेसिटी है और इतना bricks बनता भी है।
ठीक
bricks भी अच्छी क्वालिटी में आता है और इस चीज़ से हमको संतुष्ट भी है।
ठीक है, अच्छा,
और जिस हिसाब से हमको इसके ऑनर मतलब हार्दिक भाई ने जो समझाया था कि भाई इसमें ऐसा ऐसा प्रोडक्शन निकलता है, ऐसे इतना बनता है, उसी हिसाब से एक्यूरेट वो सब चीज़ हमको मिल भी रही है और हमको संतुष्ट भी है।
Okay sir, thank you. Sir हम रॉ मटेरियल का प्रोसेस देखने से पहले पहला स्टेप क्या है और एंड का स्टेप क्या है, उससे पहले मैं जानना चाहूंगा fly ash bricks की तरफ लोगों का रुझान ज्यादा क्यों हो रहा है? लाल ईंटें भी तो चल रही हैं, तो क्या फर्क है दोनों में?
लाल ईंट में अभी पॉल्यूशन बहुत हो रहा है ईंटा बनाने के लिए, मिट्टी मिल नहीं रही है, कोयला भी बहुत महंगा हो गया है इसकी वजह से। और ये fly ash जो है उसमें fly ash पूरा वेस्ट मटेरियल है और वेस्ट को हमको यूज करके ब्रिक बनता है, उसी वो हमारा एकदम इको ग्रीन प्रोडक्ट है, ठीक है, और मजबूती भी अच्छा है, इसीलिए लोग उसका में जा रहे हैं।
सही कहा, ठीक है। और जैसे मैं देखता हूँ हमारे हरियाणा पंजाब में तो हर अखबारों में भी चर्चा रहती है कि लाल ईंटों के भट्टे को बंद किया जाएगा, शायद उसका यही कारण है, पोल्यूशन का हो सकता है, कोयला महंगा, कॉस्ट कटिंग बहुत ज्यादा है।
जी जी,
तो स्ट्रेंथ आपने बताया, कोई स्ट्रेंथ में कोई फर्क नहीं पड़ता, इनकी ज्यादा मिलती है।
स्टैंड उससे ज़्यादा मिलती है जी। अभी तक हम देख रहे थे वो 3 हॉपर में जो रॉ मटेरियल था वो उसके अंदर फिल कर दिया, लेकिन इसमें मेन ये सीमेंट भी ऑटोमेटिक लेता है, सीमेंट भी हमको मैन्युअली फिल नहीं करना है। सीमेंट और पानी दोनों मेन चीज़ है रॉ मटेरियल के अंदर, वो दोनों अपने आप वजन करके लेगा, ठीक है ना।
ठीक है, ओके।
जैसे ही हमने इसमें रेसिपी में लिख दिया कि हमको 25 किलो लेना है, तो अपने आप वजन होके वो मिक्सर ले लेगा।
वो कंट्रोल पैनल में सारा फीड हो जाता है कि हमें इतना सीमेंट, इतना पानी, इतनी रॉ मटेरियल चाहिए, मतलब कोई भी काम यहाँ पर मैनुअल नहीं है।
जी जी हाँ हाँ, मैनुअल नहीं है
ठीक है। और यहाँ पर कन्वेयर बेल्ट के ऊपर ये माल आता है, उसके बाद ये मिक्सर में चला जाता है।
जी हाँ। उसमें भी हमने एक ऐसा सिस्टम दिया है कि एक ही बैचिंग प्लांट से आप दो मशीन को रनिंग कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि बैचिंग प्लांट से जो रॉ मटेरियल आया उसमें रिवर्स और फॉरवर्ड दोनों सिस्टम दिया है, ठीक है।
ठीक है। अच्छा, मतलब कि वो जो मिक्सर हम उधर देख रहे हैं, एक मिक्सर सेम इस साइड लगाएंगे तो एक बार कन्वेयर बेल्ट उधर माल डालेगी, रिवर्स होके वापस इधर डाल देगी।
तो एक हाँ और जी जी,
सेटअप यही रहेगा, इसी में डबल प्रोडक्शन ले सकते
एक ही बैचिंग प्लांट से दो मशीन को आप रनिंग कर सकते हैं।
दो मशीन को।
ये मेन हमारा मशीन का वो है।
ठीक, ओके, ठीक है,
जैसे हमने देखा कि बैचिंग होने के बाद रॉ मटेरियल सीधा कन्वेयर थ्रू बड़े हॉपर में आ गया, जो रिवर्स फॉरवर्ड कन्वेयर है। उसमें जैसे रिवर्स कन्वेयर चलेगा वो सीधा पैन मिक्सर में रॉ मटेरियल चला जाएगा।
ठीक है,
मिक्सर में आने के बाद रॉ मटेरियल मिक्सिंग होगा, उसका पूरा का पूरा समय देना है, ठीक है।
ठीक है,
उसमें मिक्सिंग होने के बाद अपने आप डोर ओपनिंग हो जाएगा, बाद में पूरा raw material conveyor through machine के हॉपर में आ जाएगा।
ठीक है,
हॉपर में आने के बाद पूरा मशीन ऑटोमेटिक चालू हो जाएगा। रॉ मटेरियल सबसे पहले फिलिंग होगा और अपने आप 10 bricks वाला मशीन है ये, और एक ही बार में 10 ब्रिक निकलेगा।
ठीक है। अच्छा, और इसका सर ये और सिर्फ इसमें fly ash bricks ही बना सकते हैं, कुछ और भी बन सकता है?
और नहीं, हमारा मशीन जो है वो मल्टीपर्पज मशीन है। आप एक ही मशीन से ब्रिक निकाल सकते हैं, पेवर ब्लॉक निकाल सकते हैं, वो भी कलर वाला, होलो ब्लॉक निकाल सकते हैं, कॉन्क्रीट ब्लॉक निकाल सकते हैं। मतलब ये मल्टी प्रोडक्ट मशीन है।
ठीक है। और सर मैं ज़्यादातर जो अलग से मशीनें होती हैं मैनुअल, उनमें मैं वाइब्रेटर देख पाता हूँ, तो इसमें आपका कहाँ है वो वाइब्रेटर, या क्या खास बात है इसकी?
ये मशीन में ये टेक्नोलॉजी जर्मन टेक्नोलॉजी है, उसमें प्रेशर और वाइब्रेशन दोनों एक साथ मिलता है।
अच्छा,
वाइब्रेशन एक बार नहीं दो बार हम देते हैं। जब ट्रॉली माल डालने आती है तब वाइब्रेशन करके मॉडल को अच्छी तरह हर कोने में फील करता है, और दूसरी बात जब प्रेशर होता है और प्रेशर के साथ वाइब्रेशन करते हैं, ठीक है ना।
ठीक है, हाँ हाँ,
और वाइब्रेशन नीचे वो लगा हुआ है, और वाइब्रेशन क्या होता है कि मोल्ड को पूरा वर्टिकली वाइब्रेशन करता है, वो है।
ठीक है। और मैं इसके बाद का प्रोसेस भी आपका ऑटोमेटिक ही देख पा रहा हूँ। एक यहाँ पर आपने ट्रॉली ले रखी है, ट्रॉली के ऊपर आपके ये आप फट्टे आपके लगते हैं और उसे आप धूप में ले जाते हैं।
जी जी, जैसे मशीन में पैलेट पे ब्रिक रेडी होता है उस पर हमने स्टेकिंग सिस्टम दिया है, वो अपने आप स्टेक करके ब्रिक में थप्पी लगा देता है, और स्टेकर से सीधा आप एक दिन का प्रोडक्शन के लिए आप शेड के नीचे रख सकते हैं।
ठीक है, ओके सर, जैसे कि सर ने हमें पूरा प्रोसेस दिखाया कि क्या क्या रॉ मटेरियल जरूरत पड़ती है, कैसे कैसे ये प्लांट काम करता है। अब एक फाइनल ईंट हमारे पास बन के आ गई है। अब इसके बाद इसे सूखने का या इसे पकने का कितने दिन का समय होता है, इसके बाद का क्या प्रोसेस है?
जनरली सर प्रोसेस ऐसा रहता है, जैसे ब्रिक पैलेट्स के ऊपर स्टेकिंग हो गई, स्टेकिंग होने के बाद हम एक दिन यानी समझिए 5 से 6 घंटा अपने को शेड एरिया के अंदर रखना है, यानी छाव एरिया में रखना है।
ठीक है, ठीक है,
उसके बाद 12 आवर्स के बाद ये पैलेट्स को हम बाहर ओपन स्पेस में छोड़ देंगे और दूसरे दिन 12 आवर्स के बाद उसको क्योरिंग करना है।
ठीक है। अच्छा,
क्योरिंग करने के बाद 6 या 7 डे पानी देना है।
क्योरिंग अंदर पानी देना उसे, ठीक है, 6 से 7 दिनों तक।
पानी देने के बाद 6 से 7 दिन 7 डे के बाद आपने उस bricks को सेल कर सकते हो, सेल कर सकते हो।
मार्केट में बेचने के लिए तैयार है वो। ठीक है सर। तो दोस्तों हमने पूरा प्रोसेस देखा। अब इसकी कीमत जानने के लिए मैं जो ये प्लांट के ओनर है उन्हीं से जानता हूं। सर ये बताइए, एक ईंट को बनाने में आपका क्या खर्चा पड़ रहा होगा?
ये एक ईंट बनाने में हमें 4 से 4.5 रुपये कॉस्टिंग लग रहा है यहाँ पे।
ठीक है, और अगर मैं इसमें बचत की बात करूं, एक ईंट के पीछे क्या आपका इनकम होती होगी?
1 रुपये से 1.5 रुपये, 1.5 रुपये का मार्जिन मिल जाता है।
1.5 रुपये बच जाता है। तो दोस्तों जैसे सर ने बताया 4 4.5 रुपए को एक ईंट बनाने में लगता है fly ash bricks को बनाने में। ये डिपेंड करता है आपके एरिया के ऊपर, आके आपका माल कितनी दूर से आ रहा है, वहां पर उसकी कॉस्टिंग क्या है। तो ये हर एरिया के ऊपर डिपेंड करता है, कहीं पर 5 रुपए की पड़ सकती है, कहीं 3.5 की भी। और मार्जिन ये बता रहे एक ईंट के साथ 1 से 1.5 रुपए एक ईंट के साथ बचता है। तो सर आपने जो ये फुली ऑटोमेटिक प्लांट लगा रखा है, अगर मैं बात करूं, मान लीजिए आप 8 से 10 घंटे इस प्लांट को चलाते हैं, तो एक दिन में कितने ईंटें बना लेते हैं आप?
8 से 10 घंटा में 15,000 से 17,000 ईंटें हम बना लेते हैं, एक दिन में बना लेते हैं।
एक दिन में बना लेते हैं, ठीक है। और इसकी डिमांड आपके अहमदाबाद के आसपास ही सप्लाई कर रहे हैं आप?
हाँ, ये हम अहमदाबाद के 35-40 किलोमीटर के अंतर में ही
मतलब यहाँ लाल ईंटें नहीं चलती, अब इनकी जगह ये क्रेज हो गया है।
लाल ईंटें से ज़्यादा ये ईंटें चलती है, क्योंकि लाल ईंट में अभी प्रदूषण के हिसाब से सरकार ने उस पर बैन लगाना शुरू कर दिया है।
अच्छा इनकी, ठीक है,
और उसमें जो लाल ईंटें में खार आता है, इसमें वो नहीं आता है।
सही है, नूनी बोलते हैं उसको लगभग, हाँ वो इसमें नहीं आता है वो, ठीक है।
हाँ, इसमें नहीं आता है।
सर मेरा आखिरी क्वेश्चन आपसे, जो आपने प्लांट लगाया जिस कंपनी से, hardik engineering से, तो आप उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि 5-6 महीने के अंदर हमें पता चल जाता है मशीनों में क्या दिक्कत है या क्या सर्विस में इशू आ रहा है, उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, hardik engineering की सर्विस तो बहुत अच्छी है। और मैं 12 महीने से पहले प्लांट लगाना चाहता था और मैं सभी जगह पे घूमा हूँ, सब शायद 10-12 कंपनी का मशीन मैंने देखा है, सब में कोई ना कोई तकलीफ रहती है और मुझे मिक्स अच्छी है।
ठीक है, अच्छा, तो इनकी टेक्नोलॉजी सब, इनकी टेक्नोलॉजी है। तो सर अगर कोई इस प्लांट को लगाना चाहे, इस बिजनेस को स्टार्ट करना चाहे, तो क्या मेरा मानना क्या है कि कितनी कीमत लग जाएगी? ये प्लांट की कॉस्टिंग है, कितने से शुरू होकर कहाँ तक जाती होगी?
इसमें मॉडल वाइज अलग अलग प्राइस है। हमने 6 मॉडल बनाए हैं, ठीक है ना। मतलब मान के चलिए 18.5 लाख से लेकर 65 लाख तक अलग अलग मॉडल है, जैसा आपका प्रोडक्शन वैसी मशीन।
ठीक है, तो इतनी कॉस्टिंग अगर कोई कस्टमर करता है, क्या फ्यूचर देखता है इस चीज के अंदर, आप क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में?
इसमें क्या है कि अभी तक जो रेड bricks चल रही थी, रेड bricks में अभी रेड bricks का प्राइस भी बहुत ज़्यादा हो गया है अभी, क्योंकि जो हमारा कोयला है वो महंगा हो गया है, प्लस उससे पॉल्यूशन बहुत होता है। ऊपर की जो लेयर है मिट्टी की वो अभी ख़त्म हो गई है, मिट्टी मिल नहीं रही, इसी वजह से जो हमारा रेड bricks है वो महंगा हो गया है और पॉल्यूशन का भी प्रॉब्लम है। और ये fly ash brick पूरा इको फ्रेंडली है, ठीक है ना, इसीलिए लोग, और मजबूती उससे ज़्यादा है, इसीलिए इसका भी ट्रेंड चला है।
अच्छा, तो सर अगर कोई इस प्लांट को लगाना चाहे तो एक बार आप अपनी कंपनी का नाम, फोन नंबर, एड्रेस बता दीजिए।
हाँ, जो डिटेल में डिस्क्रिप्शन में दिया है उसमें मेरा नाम, ईमेल आईडी सब कुछ है, उसमें आप डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं, उसमें पूरा डिटेल कोटेशन आपको मिल जाएगा।
ठीक है, ठीक है, ओके। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हमने आपको हर एक चीज बताने की कोशिश की है। आपने एरिया भी देखा होगा, कितने एरिया की जरूरत पड़ेगी, क्या क्या मशीनें लगती है, और ज़्यादा जानकारी अगर आपको चाहिए, इस बिजनेस में एंटर करना चाहते हैं, तो स्क्रीन के ऊपर आपको कंपनी का नाम, फोन नंबर, एड्रेस, पूरी जानकारी आपको दी जा रही है। आप इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, विजिट कर सकते हैं, आपको पूरी इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। और एक बार फिर से आपको बोलना चाहूँगा, जिंदगी में आप कुछ ना कुछ सीखते रहें, क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद। जय हिंद, जय भारत।